नमस्कार। बांग्लादेश के खिलाफ मैच जीतकर भारत ने सेमीफाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली, लेकिन इसके साथ ही इस वर्ल्ड कप के बाद कयास ये लगाया जा रहा है कि महेंद्र सिंह धोनी का वनडे करियर और यहाँ तक कि इंटरनेशनल cricket करियर भी खत्म हो जाएगा। महेंद्र सिंह धोनी संन्यास लेने वाले हैं, उन पर एक दबाव भी है और लगातार कई आलोचक, कई cricket एक्सपर्ट उन्हें ये सलाह दे रहे हैं कि अब उन्हें संन्यास ले लेना चाहिए। तो वो कौन सी वजह हैं जो ये बताती हैं कि महेंद्र सिंह धोनी को अब cricket नहीं खेलना चाहिए, अब संन्यास ले लेना चाहिए? इसी पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी अभिषेक त्यागी।
जी बिल्कुल अनुपम, अगर सबसे बड़ी बात करें तो फिनिशर, जिस चीज़ के लिए महेंद्र सिंह धोनी को जाना जाता था कि एक अच्छे फिनिशर हैं, मैच को आखिर तक ले जाते हैं और जिताते थे, ये धोनी की एक सबसे बड़ी काबिलियत थी। वो फिनिशर रूप धोनी का अब नज़र नहीं आ रहा है, इस खासकर इस विश्व कप में अगर देखें। आईपीएल में जरूर कुछ मैच उन्होंने फिनिश किए थे, अच्छे फिनिश किए थे। उम्मीद जताई जा रही थी कि मध्यम क्रम में विश्व कप में कुछ उसी तरह की पारियां खेलेंगे, लेकिन एक भी पारी धोनी की उस तरह की नज़र नहीं आई है जिसके लिए वो जाने जाते थे। एक बेहतरीन फिनिशर के रूप में धोनी को दो हज़ार ग्यारह का विश्व कप ले, ले लीजिए, युवराज की जगह खुद ऊपर आए और मैच को फिनिश करके ले गए, तो वो फिनिशर रूप जो धोनी का था वो नज़र बिल्कुल नहीं आ रहा है। सबसे बड़ी बात दूसरी यह है कि धीमा स्ट्राइक रेट, जिस स्ट्राइक रेट से धोनी खेलते थे, चौके छक्के मारने के लिए जाने जाते थे, सिंगल डबल काफ़ी स्ट्राइक रोटेट करते थे, वो स्ट्राइक रेट धोनी का पिछले एक साल में सड़सठ का रह गया है। तो अगर इस स्ट्राइक रेट से आप विश्व कप में खेलोगे, इतने बड़े टूर्नामेंट में खेलोगे, तो कहीं ना कहीं आप अपनी टीम के लिए काफ़ी पीछे रखने का काम कर रहे हो, क्योंकि विश्व कप में सभी टीमें अच्छे रन रेट से खेल रही है, तीन सौ से ऊपर के रन सभी टीमों को चाहिए, और अगर आप सड़सठ या पचास साठ के रन रेट से खेल रहे हो, स्ट्राइक रेट से खेल रहे हो, तो आप काफ़ी धीमा खेल रहे हो। तीसरी एक है मिडिल ऑर्डर में अस्थिरता, मतलब टीम इंडिया कुछ समय से, लगभग एक डेढ़ साल से ये नहीं साब कर पा रही है कि उसका मिडिल ऑर्डर होना क्या चाहिए। काफ़ी खिलाड़ी आए हैं, काफ़ी खिलाड़ी गए हैं, कोई खिलाड़ी ऐसा नहीं है। जब धोनी का स्ट्राइक रेट अच्छा होता था तब वो फिनिशर अच्छे थे, तब उन उनके साथ युवराज सिंह और रैना जैसे खिलाड़ी मिडिल ऑर्डर में खेलते थे, उनकी जगह टीम में पक्की थी, उनको पता था कि उनका रोल क्या है। धोनी को भी पता था उनको किस नंबर पर आना है, युवराज सिंह को पता था उनको क्या करना है, लेकिन अब वो नहीं दिखाई दे रहा है, खासकर जब से दोनों खिलाड़ी टीम इंडिया से बाहर हुए हैं, रैना और युवराज सिंह। सबसे बड़ी बात फिर यह है कि युवा कतार में है। आने अब आने वाले समय आपने देखा कि पंत विकेट कीपिंग अच्छे कर रहे हैं और हो सकता है कि धोनी के बाद पंत ही आपको आ, पीछे दस्तानों में नजर आए धोनी की जगह।
बहुत अच्छी विकेट कीपिंग कर।
तो अब युवा खिलाड़ियों को मौका तब मिलेगा जब, क्योंकि धोनी को कोई हटा नहीं सकता, युवा खिलाड़ियों को मौका तभी मिलेगा जब आप Retirement लेंगे या फिर आप बाहर जाएंगे।
हम्म।
क्योंकि कई क्रिकेटर, कई ये विकेट कीपर कह चुके हैं, पार्थिव पटेल एक धोनी से पहले उन्होंने cricket में पदार्पण किया था भारतीय टीम के लिए, तब गांगुली कप्तान हुआ करते थे। वो बोलते हैं कि अगर धोनी बीच में ना आए होते तो शायद मेरा करियर और लंबा होता टीम इंडिया के लिए। दिनेश कार्तिक इसके सबसे बड़े एग्जाम्पल हैं। उन्होंने धोनी से पहले भारतीय टीम में पदार्पण हाँ तो अब इन लोगों का तो करियर खत्म है, लेकिन जो नए खिलाड़ी आ रहे हैं पंत जैसे, उनका शायद करियर आगे बढ़े बढ़े, इसलिए ये सबसे बड़ी ज़रूरत ये है कि युवा कतार में है तो धोनी को अब वो वक्त है, सही वक्त है।
और पंद्रह साल बाद उन्हें world cup खेलने का मौका मिला।
विश्व कप एक जिता चुके हैं, तीन आईसीसी की ट्रॉफी भारत को जिता चुके हैं, काफ़ी अचीवमेंट धोनी ने किया है टीम इंडिया के लिए, तो अब वो सही वक्त है विश्व कप के किसी भी मैच में या फिर अगर कहें तो लास्ट में धोनी को संन्यास ले लेना चाहिए।
जी हाँ, तो हर किसी की एक उम्र होती है, cricket खेलने की भी एक अपनी उम्र है। सचिन तेंदुलकर पर इस तरह का दबाव था, अब यही दबाव महेंद्र सिंह धोनी पर भी है। तो ये फैसला कि Retirement कब लेना है धोनी का ही होगा, लेकिन फिलहाल ये कयास लगाया जा रहा है और सूत्रों के हवाले से ये खबर आ रही है कि महेंद्र सिंह धोनी world cup में टीम इंडिया के सफ़र के बाद अपना संन्यास का ऐलान कर सकते हैं। फिलहाल cricket से जुड़ी हर अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार।